कह रहा है कि आपको एक सर्किट डायग्राम दिया हुआ है और ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करना है। If the charge on each capacitor is ten microcoulomb, दो कैपेसिटर भी लगे हैं और इन पे कितना चार्ज है, टेन माइक्रोकुलम का, तो यहाँ लिख लेते हैं टेन माइक्रोकुलम का दोनों पे चार्ज है, ठीक है। और वी ए के और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करना है। तो यहाँ से शुरू करते हैं, जिस पॉइंट से शुरू करते हैं उस पॉइंट का वोल्टेज लिखो, वी ए लिखा। अब जब भी प्लस प्लेट से माइनस प्लेट पे जाएँगे, ये मैंने प्लस माइनस साइन कैसे दिया, मैंने अपने कन्वेंशन से दे दिया कि ये वाली लेट प्लेट हाई वोल्टेज पे है और ये लो वोल्टेज पे है। सिमिलरली फिर ये प्लस माइनस, तो एक ही सीक्वेंस चलेगा। <clears throat> तो जब मैंने हाई से लो पे जाऊंगा तो माइनस का साइन यूज़ करूँगा, ठीक है। और अगर मैं ऐसे चलूँगा माइनस से प्लस पे जाऊँगा तो प्लस का साइन यूज़ करूँगा। अब मेरे को वोल्टेज के वी एल लगाना है, किरचॉफ वोल्टेज लॉ, कैसे लगाऊंगा, पहले ये इस पॉइंट पे जो वोल्टेज है वो लिख लो सीधा सीधा, वी ए लिख लिया। अब इधर जाओगे तो कौन सा साइन आ रहा है, माइनस आ रहा है, यानी कि वोल्टेज का ड्रॉप हो रहा है। आप जब प्लस से माइनस में जाओगे तो वोल्टेज ड्रॉप होगा। कैपेसिटर के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है, कैपेसिटर में कितना फॉर्मूला पढ़ा है ना आपने, Q equals to C V, तो वी क्या होगा, क्यू बाई सी, ठीक है। तो क्यू आपको पता है इस पर कितना है, टेन का, तो क्योंकि ड्रॉप हो रहा है पोटेंशियल, हाई से लो पे जाने पे पोटेंशियल ड्रॉप होता है, तो माइनस का साइन लगाया और टेन लिखा चार्ज इस पे, अपॉन में वन इसका capacitance, तो क्यू बाई सी वी होता है। फिर <clears throat> minus से प्लस प्लेट पे जाओगे तो राइज होगा पोटेंशियल का, कितने का, टेन का, तो प्लस टेन। फिर से वही चीज़, प्लस से माइनस जाओगे तो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, कितने का ड्रॉप होगा, इसका capacitance है टू माइक्रोफैराड का, तो V equals to Q by C, Q है टेन, सी है टू, और जिस पे पहुंच जाओगे बराबर वो वाला पॉइंट है ना, जिस पॉइंट पे पहुंच जाओगे बराबर वो वाला पॉइंट। सॉल्व करते हैं इसको, ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस फाइव, उधर जाएगा प्लस फाइव हो जाएगा, वी भी इधर आ जाएगा, माइनस वी भी हो जाएगा, फाइव वोल्ट आपका आंसर आ जाएगा।